तो हेलो एबरिवर्ण आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल में तो आज अम यहाँ पे L.T.Science का जो पेपर है जो 2021 में 8 अगस्त को हुआ था उसको डिसकस करेंगे तो उसमें हम कितने कुश्चन से देखेंगे 100 कुश्चन आते हैं और दो या तीन पार्ट बन सकते हैं इस वीडियो के तो अलग-अलग पार्ट में हम डिसकस करेंगे और आट अगस्त 2021 को यह पेपर हुआ था L.T.Science का 2020 में इसकी विग्यप्ति निकली थी और आट अगस्त को यह पेपर हुआ था 2021 को इसका रिजल्ट 31 दिसंबर 2000 जो है कवाय था 21 को इसका रिजल्ट लग-भग आया था ठीक है जिसके बारे में डिसकस करेंगे आए जिसकस को देखेंगे तो सभी mixed questions होते हैं physics, chemistry, biology के questions होते हैं चलिए देखते हैं देखो पहला question था इसमें कि almost all type of hydrolytic enzymes are found in यानि लग-भग सभी प्रकार के जो hydrolytic enzymes हैं वो कहां पाई जाते हैं राइबोजोम में, endoplasmic reticulum में, lysosome में या गॉल्जी बॉड़ी में तो इसका correct answer था lysosome में जो है, जितने भी जो है, वो hydrolytic enzyme होते हैं, जो hydrolytic enzyme में लाइजोजोम में पाई जाते हैं इसलिए lysosome को जो है, कोशिका का आत्म घाती थैला बोलते हैं, suicide bag of cell बोलते हैं अगला question है, which enzyme is secreted by salivary gland, कौन सा enzyme, लार्ग रंथी द्वारा स्रावित होता है तो सभी को पता है, जो लार्ग रंथी के द्वारा स्रावित होने वाला enzyme है, वो है amylase, amylase enzyme होता है trypsin, pepsin, यह जो protein digest करते हैं और invertase आपको पता है, यह carbohydrate को digest करने में help करता है अगला question है, by increasing the number of items in the test, किसी परिक्षण में प्रष्णों की संख्या बढ़ा देने से क्या होता है तो इसका correct answer है, किसी भी परिक्षण में, जब हम psychology में कोई test करते हैं, तो जितने ज़्यादा हम प्रष्णों की संख्या ज़्यादा होगी, उतने ज़्यादा उस test की reliability, यानि उसकी विश्वेशनियता उतनी ज़्यादा होती है, उसकी विश्वेशनियता उतनी बढ़ती है ठीक है, अगला question है, बता दिता हूँ आपको, यह जो question है, यह amylase वाला, यह lysosome वाला, यह 12th level का है, यह salivary gland वाला भी 12th level का है, यह psychology question है, अगला question है fourth, from the following, निम्न में से, which is not the characteristic of a good test, इन में से कौन सा एक अच्छे test का लक्षण नहीं है, तो इसका जो correct answer है, वो है, क्या subjectivity, option number a, इसका correct answer है, subjectivity एक अच्छे test की, विसेशता नहीं है, not पूछा है, अगला question है, phenol reactive with excess bromine of water, जब phenol के अभी करिया, bromine जल के साथ कराई जाती है, तो क्या उत्पन होता है, तो यह 246 tribromo phenol बनता है, option number a, इसका correct answer है, 246 tribromo phenol, इस तरह से होता है, यह phenol है, यहाँ द position पे BR जुरता है, और 6th position पे BR जुरता है, इसको बोलता है, 246 tribromo phenol, next question है, what is the role of scrotum, यह वाला question, जो उपर वाला question है, यह class 12 की chemistry से है, और यह 6th question जो है, यह class 12 की biology से पूछा गया है, human reproduction से, पूछ रहा है कि western course का का काम क्या है, scrotum का क्या काम है, तो देखो यह scrotum का main काम होता है, spermatogenesis में, sperm produce करने में, तो इसका काम होता है, यह spermatogenesis का दोरान, body temperature को, body temperature से कम temperature पे, testis जो है, उसका temperature रखता है, to maintain the temperature of testis below than body temperature, समझे रो, question number C, इसका correct answer है 6 का, अगला question है, in which of the following plant heterocyst cells are observed, निमन में से किस plants में heterocyst kosikai देखी जाती है, तो heterocyst kosikai जो है, वो नौ श्टॉक में देखी जाती है, नौ श्टॉक एक algae होता है, यह सभी algae के example है, तो नौ श्टॉक algae में heterocyst kosikai देखी जाती है, इनका main काम होता है, nitrogen fixation में का main काम होता है, option number B correct है यहां प found in, obese bodies किस में पाई जाती है, तो obese body जो हो tapital cell में पाई जाती है, class 12th का question है और ये उपर वाला भी, ये class 11th का question है, graduation label का भी है, और class 11th में भी है ये nose tryreg के बारे में, 12th में भी है, biology से पूछा गया है, अगला question है, ये question है, कि Phenol दे रखा है और इसकी reaction CHCl3 से करा रखी है और ये Benzaldehyde बन रहा है यहाँ पर ये Benzaldehyde का formula है बोल रहा है कि इस reaction का नाम कहा है तो ये Rimmer T-Man reaction है Class 12 के Organic Chemistry से पूछा गया question है ये D correct है इसका अगला question है in psychology to show oneself like any other person by the person belong to which defense strategy मनों विज्यार में व्यक्ति के किसी अन्य व्यक्ति के जैसे अपने को प्रदसित करना कौन सी रक्षा युक्ति के अंतरगत आता है तो ये जो आता है ये आता है किसके अंदर identification के अंदर आता है ये identification के अंदर आता है ठीक है B correct है अगला question है ये psychology से पूछा गया गया है next question है कि citrus canker disease is caused by which bacteria citrus canker disease किस bacteria के द्वारा होता है तो citrus canker disease ये है वो जैन्तो मोना सिट्राई एक bacterial disease है उससे होने वाला ये रोग है ठीक next question है flowering due to cold treatment is called ये class 12th का question है class 11th का sorry biology से पूछा गया question है कि cold treatment के द्वारा पुस्पन पादपों में flowering को क्या कहते है तो इसका answer है vernalization option number B इसका correct answer है 11th के biology से पूछा गया ये question है ठीक है अगला question है lichens consist of algae and dyes ये बहुत ही असान question है इसे आप comment में बताएंगे अगर आप यहाँ तक पहुँच चुके हैं देख चुके हैं तो इसका answer आप comment करेंगे कि lichens किस-किस से मिलके बना है algae और किस से मिलके बना है इसका answer आप मुझे comment करेंगे next question है कि तो international rice research institute कहाँ पर इस्तित है तो ये फिलिपीन मनीला में इस्तित है option number E correct है इसका next question है for the process to occur under adiabatic condition the correct condition is एक प्रक्रम के रिदोस्त्म होने के लिए क्या जरूरी है तो रिदोस्त ये class 11 की chemistry का question है thermo chemistry का question है ये इस concern है जब किसी process से heat heat का transition zero हो ना तो heat अंदर जाए न भारा पाए तो ऐसी condition जो है adiabatic condition के लाती है रिदोस्तम प्रक्रम के लाता है option number B इसका correct answer है अगला question है first step of action research is action research में जब हम किसी problem को solve करते हैं तो उसको इसको action research किया जाता है तो उसका पहला पद होता है किसी भी problem को जिस problem के लिए हम action research करना चाते हैं उस problem को जो प्रॉन होता है उसके cephalothrox में कितने segment होते हैं option number C इसका correct है 13 segment होते है 13 खंड से मिलके यह बनता है अगला question है the best quality of pearl is obtained from the marine oyster is called सबसे अच्छी गुणवत्ता कमोती जो समुदरी CP से मिलता है उसको क्या बोलते हैं उसे linga pearl बोलते हैं option number B हमारा correct है यहाँ पर next question है extensive programmed instruction is also known as जो extensive programmed instruction है उसे किस नाम से जाना जाता है तो उसे linear program instruction बोलते हैं option number C हमारा correct है यहाँ पर यानि रेखिय अभिकर्मित अनुदेशन बोलते हैं option number जो है C होगा यहाँ पर next है the difference of average energy level between substrate and transition state is known as यह class यह graduation में भी है यह question और class 12 की chemistry में भी है इस कांसर है activation energy सक्रियन उर्जा जब कोई जब electron को उसकी ground state से उसकी higher state में बहजा जाता है तो जिस energy की जुरुत परते हैं उसे activation energy बोलते हैं तो option number जो है हमारा A यहाँ पर correct है समझ रहो अगला question है how many subtests are there in Bhatia battery general intelligence test Bhatia battery सामन्य बुद्धी परिक्षण में कितने उप परिक्षण है यह बताओ जिसका answer आप मुझे comment करके बताओ मैंने try के इसको ढूढने का लेकिन मुझे मिला नहीं आप मुझे 21 का comment करके बताओ next question है कि according to Jean Piaget the period of concrete operational stage Jean Piaget की संग्यानात्मक विकास की मूर्त संग्यानात्मक अवस्ता कौन सी है तो आपको पता है Jean Piaget ने कई अवस्ता हैं बताई हैं बाल विकास की इसका correct answer यहाँ पर 7 से 12 वर्ष के अवस्ता को उसने concrete operational stage कहा है next है कि team teaching is developed by team teaching है वो किसके द्वारे developed की गई है तो समूर्ष सिक्षन का विकास जो है वो Jeffrey Mann के द्वारे किया गया है option number D हमारा यहाँ पर correct answer है oxidation of tolene reagent is used for deducting जो tolene अभी करम है का उसका उपियो किस में करते हैं किसके परिक्षण में करते हैं तो class 12 की chemistry का question है यह इसका अंसर है aldehyde के परिक्षण के लिए option number C aldehyde के लिए next question है कि among the following oxide which one is not acidic तो जो metal के oxide होते हैं वो basic nature के होते हैं इसलिए इसका अंसर Na2 होगा क्योंकि sodium एक metal वाला एक metallic element होता है तो option number B है कौन सा amelian नहीं है कौन सा oxide तो sodium B correct है mitochondrial matrix poses mitochondria जो matrix होता है उसमें क्या क्या होता है mitochondria जो है ऐसा cell organally है जिसमें अपने सब कुछ self replicate करता है protein synthesis की खुद की छमता होती है इसकी इसलिए all of the above होगा आप मुझे comment में बताओ mitochondria के अलावा cell के किस अंग में ये कौन से cell organally में खुद वो अपना protein synthesis करता है खुद replicate करता है खुद का DNA होता है वो आप मुझे comment करके बताओ mitochondria के अलावा next है how many fundamental vibration found in CO2 molecule CO2 molecule में कितने fundamental vibration होते है next है 28 की the knowledge of individual differences belong to which category of teacher quality व्यक्तिकत भिंता का ज्यान शिक्षन का गुण निम्न में से किस से संबनित है तो इसका answer है क्योंकि ये individual differences होते है तो professional quality है ये किसी teacher की उसकी व्यक्तिकत गुण है ये अगला है the sequence of nitrogen base present in DNA but not in mRNA ऐसे nitrogen base जो DNA में तो होते है कि तो mRNA में नहीं होते है उनको हम बोलते है introns क्या बोलते है introns बोलते हैं option number B यह हैं आपर सही है अगला है seeds swell when placed in water because बीजों को पानी में रखने पर वो फूल जाते है ऐसा by imbivision के कारण होता है अंतह चोसन के कारण होता है ये class जो है 11th की biology का question है ठीक है ये भी 11th की biology का question है 12th की biology का sorry जहां पर DNA के बारे में बता रख रख है 12th की biology का next है कि the insectivorous plant from the following is plant निम्न में से कौन सा insectivorous plant है तो इस cancer is drosera option number B हमारा correct है यहां पर कीट भक्षी पौदर drosera होता है ये class 12th की biology से पूछा गया question है ecosystem वाली chapter से अगला question है the number of mm metal metal bond in the following compound respectively इन में से mm bond कितने है इस cancer है 133 1,3,3 अगला है who has proponent the theory of connectionism संबंधवाद का सिद्दान जो है वो thorn like ने दिया था option number D हमारा यहां पर correct है next है which one is not a type of mental emotions of the child according to brunner brunner के अनुसार बालक की मानसिक अनुभूतियों का तरीका कौन सा नहीं है तो brunner ने बताया था कि concrete operational stage बालक की जो है मानसिक उसका तरीका नहीं है next है a widely used diagnostic test for AIDS AIDS के लिए कौन सा टेस्ट होता है तो AIDS के लिए सभी को पता है ELISA test होता है ELISA test AIDS को deduction के लिए किया जाता है biopsy test cancer की cell को पता करने के लिए करते हैं और vidal test typhide के लिए किया जाता है next है कि which of the following is thermosetting polymer तो baccylite इसका correct answer ये class 12 की chemistry से पूछा गया question है chemistry in everyday life से ये भी class 12 की chemistry से पूछा गया ELISA test ठीक है chemistry सनी बाइलोजी से पूछा गया question है ELISA वाला अगला है कि neoteny and pedogenesis are found in this class of vertebrates तो चिर्भूनता तथा साविकी जनन vertebrates किस vertebrates की विसेशता है तो neoteny जो है amphibians में पाई जाती है देखो नियोटीनी क्या होता है नियोटीनी क्या होता है जब किसी organism की larval stage में ही वो अपनी reproductive stage प्राप्ट कर लेता है तो उसे नियोटीनी बोलते है amphibian में ये पाया जाता है the scalogram method of attitude measurement was propagated by तो जो scalogram measurement है वो किसके द्वारा जो है propagate क्या गया तो इसका answer linkert होगा अगर मैं सही हूँ तो मेरे साब से linkert होगा अगर कोई और है तो आप मुझे comment करके बताओ कि क्या होना चीए linkert होना चीए इसका असाइ अगला है the living fossils found in gymnosworm plant is gymnosworm में जो जीवित जिवास में जिंकेगों को बोलते हैं तो option number D ठीक है heterospory is found in heterospory किसमें मिलती है slaginila में heterospory मिलती है heterospory का मतलब जिसमें दो तरीके के spore बनते हैं एक microspore, एक megaspore तो option number B इसका correct है slaginila में अगला है the floral formula of family solenesi solenesi का जो floral formula है पुस्प सूत्र क्या है तो ये option number इसका correct answer है यानि actinomorphic condition होती है bisexual flower है 5 calyx मिलते हैं 5 ही कारूला मिलते हैं और endosium के साथ fuse जो है condition में पाई जाते हैं अगला the value of want of factor ये class 12 की chemistry का question है इसका answer option number B correct है और ये class 11 की chemistry question है 11 की biology का question है अगला है which among the following is a hereditary disease इन में से आनवांसिक बिमारी कौन सी है तो आनवांसिक बिमारी हीमोफिलिया है option number A इसका correct answer होगा आनवांसिक बिमारी sorry next step by whom the 16 PF questionnaire's personality is made up of यानि व्यक्तित तो मापन उपकरण 16 PF जो प्रस्णावली का निर्मान किस ने किया तो इस निर्मान किया था Raymond cattle ने यानि R B cattle ने option number D इन यूरिया साइकिल arginine breaks into यूरिया साइकिल में जिसमें जो waste material होटा है nitrogenous base वो भार निकलता है human body से ये किसी भी जीव से तो जो यूरिया साइकिल में जो arginine होता है वो arginine and citrillion में जो है तोटता option number C यहाँ पर correct हो जाएगा option number C अगला example of parasite algae parasite algae का example क्या है परजीवी algae सेपहलियोरोस जो सेपहलियोरोस है वो एक parasite algae होता है option number B अगला efflatoxin is produced by the fungus efflatoxin किसे प्राप्त होता है तो aspergillus से प्राप्त किया जाता है next है milky disease is related to जो दूदिया रोग है वो किसके द्वारा होता है तो यह bacterial disease है जो कि bacillus populi से होता है option number B हमारा correct answer है और bacillus populi से C है next question है which is correct order of reactivity of carboxylic acid astrification यहने अगर हम carboxylic acid का astrification करते है तो सबसे तेजी से reaction कौन करेगा order पूछ रहा हमे तो option number C इसका correct है सबसे असानी से reaction करेगा formic acid फिर करेगा acetic acid फिर करेगा और लंबे carbon की chain तो option number C इसका correct answer है astrification की परक्रिया में carboxylic acid करेगा क्रिया सिर्था करम C है next is the brain capacity of first human being like homo habilis वर यहनी जो पहले मानव जैसे प्राणी homo habilis की दिमागी छमता कितनी है तो आपको पता है कि human जो है वो विकास से बना हुआ है बहुत सारी homo habilis की जो जो दिमाग की छमता थी brain capacity थी वो कितनी थी 650 से 800 cc cc बोले तो cubic centimeter होता है यह brain capacity नापने का formula होता है एक unit होती है अगला transgenic animals are developed by जो transgenic animal है वो विक्सित के जाते हैं तो इसका correct answer वैसे तो सभी correct हैं इसमें लेकिन यह सभी यह सभी छोटे term है यह सभी जो है genetic engineering के अंदर गताते हैं genetic engineering एक broad term है इसलिए इसका answer D होना चाहिए अगला who says that environment sorry environment नहीं evolution may be defined as a systematic process of determining the extent to which educational objective are achieved by pupils किसने कहा कि मुल्यांकन को एक करंबद प्रक्रिया के रूप में परिवासित किया जा सकता है जो हमें बताता है कि छातर ने किस सीमा तक कितने सैक्चिक उद्यूस्यों को प्राप्त किया है तो इस cancer मेरे साबसे डांडे कर होना चाहिए option number B अगर मैं सही हूँ तो confirm नहीं है आप मुझे comment करके बताना अगर सही नहीं है या सही भी है तब ही बताना next है कि who the technique of DNA finger printing was first developed by DNA finger printing की खोज सबसे पहले किस ने करी थी विक्सित किस ने किया था सबको पता है class 12 की biology कोशन है elect Jeffrey ने किया था option number C इसका correct answer है which ecological pyramid is always upright कौन सा ecological pyramid हमेशा सीधा होता है तो option number A energy का pyramid हमेशा सीधा होता है class 12 की biology से ecosystem वाले chapter से है next है कि the bond angle in NS3 molecule is NS3 molecule में जो bond angle होता है वो 107 degree और 5 minute का होता है option number A इसका correct answer next है ये भी class 11 या 12 की chemistry से पूछा गया है 12 की chemistry से होगा bond angle वहाँ पे है 11 में भी है transgenic element belong to तो option ने इसका D block में जो संक्रमन तो उत्ता होते हैं और D block से संबनित होते हैं बहुत ही असान खुशे नहीं option number ये इसका correct है class 12 की chemistry से पूछा गया है pollination by snails घोंगे के द्वारा पराकण को क्या बोलते है तो इसका अंसर है malico philly option number जो है C correct answer है animal philly बोलते हैं हवा के द्वारा पराकण को hydrophilly बोलते हैं पानी के द्वारा पराकण को अचरिप्टो philly बोलते हैं चमगादर यानि bats के द्वारा पराकण को अगला है कि ये कोई आर है, अलकेन गुरूप है, इसका रिदक्शन ओर है लिथियम LIA की प्रिजेंस में, तो बोल रहा है क्या बनेगा, ये क्लास 11 की केमिस्टी का कोशिशन है, तो जो जो प्रोड़क्ट बनेगा वो अप्शन नमबर B है, अगला है कि होड़सू सेब्ड इंब्रियो सेक इस प्रेजन इन फॉलविंग ओव्यूल, तो जो घोड़े की नाल के आकार का इंडोस्पर्म किसमें मिलता है, तो वो मिलता है किसमें, वो मिलता है, एमफी ट्रॉपस, उसको एमफी ट्रॉपस बोलते हैं, उप्शन नमबर A, Next is the correct sequence of yuristik method terms, varistik विधी के पदों का सही करम क्या होता है, तो यूअ니다vadi के सही करम जो होता है, सबसे पहले क्या होता है, तो और आप्शन नमबर जो है, B इसका correct है, B सही एसकाןसर, next है the addition of gypsum to potent cement ये class 11th की chemistry question है इस cancer है option number D यानि कि gypsum add किया जाता है cement में cement को सीगर जमने से रोकने के लिए उसमें gypsum add किया जाता है chemistry question है 11th class की equation of velocity for first order reaction प्रतम कोटी के विक्रिया के लिए वेग सम्मिकरन होता है class 12th की chemistry question है इस cancer है option number C K is equal to 2.303 upon T log initial concentration upon final concentration option number C is का correct है class 12th की chemistry से पूछा गया है next question है कि excess amount of urea in blood is known as blood में extra या excess amount of urea को uremia बोलते है next है which of the following is lyophilic colloid इन में से lyophilic colloid कौन सा है ये भी बड़ा विवाद वाला question था तो फिलाल इसका answer D correct मानते है D इसका correct answer है अगला है tylosis are founding tylosis किस में पाई जाते है तो जो heart would होती है option number B option number B अंता कास्ट में वो tylosis पाई जाती है अगला है evolution is related to which phase of teaching मुल्यांकन किस section phase में होता है तो मुल्यांकन हमें इससा तब ही होता है जब हम सब कुछ पढ़ा पुड़ा लेते हैं तब मुल्यांकन होता है किसी चीज़ का तो इसका correct answer है C post active phase of teaching यानि पढ़ाने के बाद हम मुल्यांकन करते हैं बच्चों का तो option C है correct name of H इस ये formula दे रखा है class 12 की chemistry का question है naming का coordination compound से इसका correct answer option number C hydrogen hydrogen tetra chloride और 8 third ये gold है तो option number C इसका correct answer है next question है what will be the electromotive force of following cell at 0 degree sales yes correct answer है next question है according to right to education act 2009 seats are reserved for children of economically and socially disadvantaged group of society in the private schools शिक्षा का दिकार अधिनियम के अनुसार आर्थिक वास सामाजिक रूप से पिछले वर के लिए कितने परशंट सीटे बच्चों के लिए सुरक्षित होती है तो बच्चे बच्चे को बता है इसका answer और 25% सीटे ठीक है बिटामिन B और बिटामिन C जल में सॉल्यूबल होते है यहाँ पर नहीं पोच्चा है तो option number C हमारा correct है next question है the space between the inner and outer nuclear membrane is directly connected to the lumen of जो केंद्रक जिलियों के मद्य की जगह का सीधा जुड़ाव इस जिलिक की मद्य से गोहा से होता है इसका answer है endoplasmic reticulum option number B biology का question है next है which of the following is composition of copper mate copper mate किसका composition होता है इसका comment आप मुझे करके बताओगे 73 का इसमें मैं sure नहीं हूँ अगला question है people who cannot directly express their anger ऐसे वेक्त जो सीधे अपने कुरोध को विवेक्त नहीं कर पाते है उनको हम जो personality का जो वो है classification उसे aesthetic category में रखते है किसने दिया था ये वाला classification मैं नाम भूल रहा हूँ आपको याद है तो बतारा नीचे learning curve represented by the following graph learning curve के द्वारा क्या बताया जा सकता है तो सभी कुछ बताया जा सकता है progress बताया जा सकता है rate of forgetting भूला कितना याद है किती speed से बच्चा learn कर रहा है वो बताया जा सकता है all of the above होगा इसका next question है according to NCF 2005 English subject को पढ़ाना कब से जरूरी है तो English subject को पढ़ाना NCF के नुसार का अक्षा एक से जरूरी होता है अगला question है a concept learned by a student in history class is used by him in Hindi class this is an example of एक विद्यार्थी के द्वारा इतिहासे कक्षा में सीखी गई अवधारना को प्यूग हिंदी कक्षा में किया जाता है ये किसका अवधारन है ये या तो bilateral transfer होगा या positive transfer होगा तो मेरे साब से positive transfer होना चीए इसका answer option number D इसका correct answer है बाकि आप देख ले न अगर सही answer आतो तो नीचे comment भी करना next question है comes under the acquired motives are अरजित अभी प्रेरखों को किसके अंतरगत रखा जाता है तो जो acquired जो motives होते हैं जो अरजित अभी प्रेरखों होते हैं वो सहयोग की भावना और competition की भावना यानि सहयोग और प्रतिसपरदा की भावना जो है वो acquired motives होते हैं जिने हम खुद से सीखते हैं खुद यह हमारे अंदर पहले से मौजूद नहीं होती अगला है in which teaching method the new rules और principles are derived from examples कि सिक्षण विदी में उधारणों के माध्यम से नए नियम या सिध्धान्त निकाले जाते हैं तो option number इसका C correct है inductive method में ऐसा होता है अगला है spikelet spikelet influence occur in the family जो spikelet पुस्परम है वो किस में पाया जाता है तो वो पाया जाता है poacy family में option C इसका correct answer है C वाला से इसका C देखो C